राम राम मोट्यारोग ये लाइन तो आपने बहत खुब सुनी होगी, क्योंकि जो लोग राजस्थानी कमेडी में रूची रखते हैं, उन्हें ये लाइन काफी बार सुनने को मिलती है जी हाँ आज में बात कर रहा हूं राजस्थानी कमेडी किंग रवी सुथार की रवी सुथार राजस्तानी छोरा official channel में A.J. lead actor के रूप में आते हैं और हम उने देखते रहते हैं और उनके channel में हमें कुछ ऐसी चीज़े देखने को मिलती ही राजस्तान की मिलती से जूड़ी जो साइद अनेको channel जो YouTube पे चल रहे हैं नहीं मिलती है तो दोस्तो वीडियो को लाज तक ज़रू देखे आज हम आपको बताने वाले रवी सुथार के जीवन के बारे में और कैसे वो कोमेडी की लाइन में आए और कैसे वो राजस्तान में आगे और भी ज़्यादा वीडियो देते आएंगे हमें उनके जीवन से जुड़ी कुछ एहम बाते हम आपको बताने जा रहे हैं, वीडियो को कर दीजे, लाइक और चेनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं के अवजल से सब्सक्राइब जरू करते हैं, और बेला एक अदर वाना बिल्कुल भी ना भूले, चलिए, शुरू करते हैं, राजस्तान में सरदार से कु करमेडी लाइन में कैसे आए, दोस्तों इन्हें बचपन से लिखने का बहुत सोग था, कवीता गाने और यूट्यूब पर फिल्म स्टोरी आदी इन्होंने काफी लिखी, यूट्यूब पर इन्होंने बहुत से सूपर हीट गाने दिये हैं, उन्हों से जोगी सोंग जो की प्रकास गान्धी ने गया वह मेरा फेवरेट है, अगर आपको ये गाना सुनना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इनके क्रियेटिव माइंड की वज़े से एक बार रवी सुथार की मुलकास संजीब जाट से हुई, जो की बहुत एच्छे दोस्तों आपको बता दें कि संदीब जी जाट बहुत सीथे और साधरे निसान है, और बोलिवर्ड में इनकी काफी पहचान भी है, और इनका कहना है कि जिस तरह पंजाबी हर्यानवी या साउथ की फिल्में पूरा देश पसंद करता है, वेसे वे भी चाहते हैं कि राजस राजस्तानी संस्कृति पूरे देश तक पहुंच सके, और जैसे इनकी मेनत है और लगन है, मुझे लगता है कि वह बहुत जड़ इस मुकाम तक पहुंच सकते हैं, और संदीब जी से मिलने के बाद रवी सुथार और राजुजाट कोमेडी के दिन बर दिन वीडियो बना हुआ था, तो मैंने ये महसूस किया है कि इन्हें लोगों के दिलों में उतरना बहुत ही अच्छे से आता है, दोस्तों इनकी सोच और सपनों को मेरा सलाम है, इनके इस साधान से वेक्तितू के कारण ही मैं इनका बहुत बड़ा फैन भी हूँ, दोस्तों आप इनकी वीडि दिये सब्सक्राइब और बेला आएके तमाने बिल्कुल भी नहीं भूले हैं